गर्मी में अगर कुछ ठंडा ठंडा चीज़ खाने का मन करे तो ये आइसक्रीम की रेसिपी ज़रूर ट्राई करें, झटपट से बन करके तैयार हो जाता है। नमस्कार, Rani kitchen में स्वागत है। तो सबसे पहले आइसक्रीम बनाने के लिए दो आम को हमने इस तरह से काट करके ले लिया है। यहाँ पे लिया है मिक्सी का जार और इसमें डालेंगे जो आम हमने काट करके रखा था तो इसमें डाल देते हैं जार में। बहुत ही टेस्टी और इजी आम का ये आइसक्रीम है फ्रेंड्स, आप ज़रूर एक बार ट्राई करें, आपको काफ़ी पसंद आएगा। तो आम को देखिए हमने मिक्सी के जार में डाल दिया है। अब यहाँ पे ले लिया है हमने चीनी। तो आम जितना मीठा है उसके हिसाब से चीनी कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पे हमने दूध को थोड़ा सा रबड़ी की तरह बना लिया है तो इसमें डाल देते हैं। आप इसके जगह मिल्क पाउडर या कंडेंस मिल्क का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर ये इजी तरीका है, आप इस तरह से बना करके आसानी से घर में आइसक्रीम बना सकते हैं। तो ये देखिए गाढ़ा सा हमने इस तरह से पेस्ट इसका तैयार कर लिया है और बहुत ही बढ़िया प्यूरी बन के इसकी तैयार हुई है। तो यहाँ पे जमाने के लिए हमने टिफ़िन लिया है, आप गिलास में भी इसको आइसक्रीम जमा सकते हैं। तो इस तरह से पूरा डाल देते हैं इसमें जितना हमने यहाँ पे पीस करके लिया है मिश्रण को, और डाल करके अच्छी तरह से इसको थोड़ा सा टैप कर देंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। अब ढक्कन लगाकर रात भर के लिए छोड़ दें या पाँच छः घंटे के लिए आप फ्रीज़र में इसको रख दें। तो देखिए हमने आठ घंटे के लिए रख दिया था, रात भर ये अच्छे से जम गया है। ये देखिए बिल्कुल अच्छे से जम करके तैयार हुआ है आइसक्रीम। तो आप चाहें तो इसको छोटे-छोटे टुकड़ों में या कलछुल की हेल्प से आप इस तरह से निकाल के खा सकते हैं। मैं छोटा-छोटा इस तरह से काट ले रही हूँ लंबे-लंबे टुकड़ों में। तो इस तरह से सारे आइसक्रीम काट करके इसके बाद हम इसको निकाल देंगे। तो बहुत ही आसानी से जब ये थोड़ा सा ठंडा हो जाता है फ्रेंड्स तो निकल जाता है। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आते हैं लाइक शेयर ज़रूर करिए। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की हर जानकारी सबसे पहले मिले। तो ये लीजिए टेस्टी और ठंडा ठंडा आइसक्रीम तैयार है।